आज बनाएंगे सेख्के हुए आलू का मसाला चावल तो हमने चावल मुगाल के लिए लिया है अच्छे से और आलू भी हमारे साथ में सेख्के रेडी है इसमें से हम तीन आलू लेंगे थोड़ा सी चावल लेंगे हम गुजराती लोग खाने में बहुत शोकिन होते तो दार चावल हमारे घर पे रोज बनते हैं ते दार चावल के साथ हमें कुछ चटपटा खाना है इसलिए हमने चावल भी पका लिये हैं और आलू भी सेख्के लिये हैं तो अस बात में दूसरे आलू की तो हम बाची बनाने वाले तिन आलू से हम कट करके मनाएंगे बहुती बढ चावल है दोनुद ऑब मेट Will फिखेंठाट अ म adalah demasi नवू इन और चाहिए हैं य। बनाने का तरिकर शरू करते हैं ये लोहे की कड़े के अन्दर बनेगा दिखेंगे ये तवहाय बहुत है बँच्टर के जिससा इसके अंदर हम बनाएंगे कड़ाई को अच्छ से अप्स वाद में तेड डालना है तो तेड डाल देंगें दो चम्मत बड़ी इतना तीर डवा है आप घी भी डाल सकते हो काजू डालेंगे थोड़ा सा काजू हमें सेख के निकाल देना है हमें कानिशिन के लिए यह काजू चाहिए इसलिए अब ना डालो तो भी चलेगा तासा परांग चेंच हो बाद में निकाल देना थोड़ा सा साही जीरा तील लों दो इलाईची प्यार घरी मिर्ची साथ में इला मिर्ची थोड़ी जेर पकारेंगे हमारी फ्यवेड कड़ी पत्ता थोड़ी से थोड़ी सी अध्रक नस्रम मिर्ची की पेश्ट् प्याज पपने आ गई है रून डाल देंगे आलू अलू अल्लेबा रच्चे से इना देंगे मसाला कर लेंगे बाहर कोई मसाला नहीं है अमारा थोड़ी सी घल्दी थोड़ा जानिया जीरा एक चम्मत पर के तिक्खी वाली मिर्ची थोड़ी सी राश्मेरी मिर्ची राश्मेरी मिर्ची जगने डालना है हमे मसाले को मिला देंगे चावल डाल देंगे चावल डाल देंगे चावल डाल दिया है हराश्मेरी मिला देंगे और के लाऊमार देत defense देंगे मिलाइंगे लाट से चाहेगा नमक, अधी चम्मट आप नमक स्वास्टी सब्स डालिए, आप चाहों सोहरी प्याप्डी डाल सकती बुष्टे अंदर, तरी हरेड़े हो गया है, दो मिटब पका लेंगे, बड़े तवी में सिचाहेगा, छोटे तवी के अंदर, सारी डीज रेड़ी कर दिया है, हमारा काजू तवी तवी में सिचाहेगा, छोटे तवी के अंदर, देला हुआ था, वो डाल रहे हैं, थोड़े से दनिया की पत्ति डाल देंगे, सैड में, थोड़ा सा, चाट मच साला, काजू को ओपर भी डाल देंगे, में तो देखिया हम रेड़ी समने सजा के रेड़ी कर दिया, अकदम करारे करारे काजू और बहुत बड़िया, मनके रेड़ी हो चुकी है, हमारी वीडियो अच्छी लगया, प्लेटिक लाइक कर देना, दोस्तों के दर शेर करना, और जरूर से बनाना, खाना, ओके, बाई-बाई, दोस्तरे वीडियो के साथ वापिस,